Question है A B C is an equilateral triangle with O as its center. F1, F2, F3 represent three forces along the sides. A, B and BC and AC respective. The total torque about O is 0. Then the magnitude of F3 is. O के about total torque क्या होना चाहिए? 0। तो मैग्नीट्यूड ऑफ F3 बताना है क्या होगा। तो यहाँ पे अगर देखो इसको अगर ऐसे सेंटर से इसको ज्वाइन करेंगे तो ये इधर आएगा आर वेक्टर, ये आ जाएगा आपके पास। तो equilateral ट्रायंगल है, ये कितना होगा 30 और ये भी कितना हो जाएगा 30। ये एफ इधर है, ये आर वेक्टर होगा। अब इस केस में ये एंगल भी कितना हो जाएगा 30 के बराबर। इसमें ऐसे इस फोर्स को आगे हम ऐसे बढ़ा सकते हैं, ये फोर्स ऐसे आएगा, ये है एफ थ्री। इसको वेक्टर को अगर ये ऐसे किया जाएगा आर वेक्टर, तो ये एंगल भी 30, ये भी कितना हो जाएगा 30, ये 30 और ये भी क्या हो जाएगा 30। ठीक है जी। अब इसकी वजह से जो torque आएगा वो ऐसे आएगा, एफ वन की वजह से torque क्या आएगा ऐसे, क्या आ जाएगा आपके पास एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आएगा ऐसे। तो यानी कि ये कितना आ जाएगा, torque क्या होता है आर, एफ वन की वजह से यानी कि टाउ वन, तो R cross R F sine thirty degree आएगा, R F one sine thirty degree ये आएगा, और ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आएगा, ऐसे घुमाएगा इसको, आर क्रॉस एफ करके देख लो ऐसे घुमाएगा। अब इसकी वजह से अगर देखें एफ टू की वजह से तो आर क्रॉस एफ ये भी क्या आएगा आपके पास इस डायरेक्शन में आएगा, ये भी क्या आएगा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो टाउ टू की जो वैल्यू होगी ये भी कितनी होगी R F two sine thirty degree, और ये भी क्या होगा एंटी क्लॉकवाइज, और टाउ थ्री की वजह से ऐसे क्लॉकवाइज, तो टाउ थ्री की जो वैल्यू आएगी ये क्या हो जाएगी R F three sine thirty degree, और ये क्या होगा क्लॉकवाइज। तो नेट torque जीरो करना है, यानी कि R F one sine thirty degree plus में R F two sine thirty degree, इन दोनों का सम इसके बराबर होना चाहिए, तभी नेट torque जीरो होगा, क्योंकि ये दो एंटी क्लॉकवाइज एक क्लॉकवाइज है। तो यानी कि tau one plus tau two की जो वैल्यू हो क्या आनी चाहिए टाउ थ्री के बराबर होनी चाहिए, क्या आनी चाहिए टाउ थ्री। इसमें वेक्टर हटा दो क्योंकि मैंने फॉर्म में लिख लिया, tau three tau two tau one. तो यहाँ पे इक्वल टू क्या हो जाएगा आपके पास R F three sine thirty degree, तो आर से आर कैंसिल, साइन थर्टी से साइन थर्टी कैंसिल, तो F one plus F two equal to क्या आना चाहिए एफ थ्री के बराबर। तो एफ थ्री की जो वैल्यू है वो आएगी F one plus F two के बराबर। ए ऑप्शन क्या होगा इसमें करेक्ट होगा।